Tgt pgt biology mcq test 4 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, काला अजार फैलता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शनों में से एक ऑप्शन सही है जिसके द्वारा काला अजार फैलता है। ये क्वेश्चन टीजीटी 2013 में पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा पहला, फ्लीबोटोमस के द्वारा काला अजार फैलता है। आपको बता दें कि काला अजार नामक रोग सामान्यतः प्रोटोजोआ संघ में एक जीव पाया जाता है, लीशमैनिया डोनोवेनी। लीशमैनिया डोनोवेनी के द्वारा होता है। ये किस संघ का जंतु है? प्रोटोजोआ संघ का जंतु है। कौन? लीशमैनिया डोनोवेनी, और इसी के द्वारा काला आजार होता है। ये सामान्य रूप से बुखार है, कह लीजिए कि बार बार आने वाला बुखार है, इसमें वजन लगातार कम होता जाता है। और लीशमैनिया का वाहक कौन है? तो रेत मक्खी होती है, या इसी को बालू मक्खी भी कहा जाता है, या फ्लीबोटोमस कहा जाता है। तो लीशमैनिया का वाहक कौन होगा? या तो रेत मक्खी या बालू मक्खी होगी या फ्लीबोटोमस होगा, जो कि इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर फैलाता है। इसलिए प्रश्न में कहा गया था कि काला आजार फैलता है किसके द्वारा, तो जो फैलाता है उसके द्वारा फैलेगा, यानी रेत मक्खी के द्वारा फैलता है या बालू मक्खी के द्वारा फैलता है, या कह लीजिए कि फ्लीबोटोमस के द्वारा फैलता है। तीनों में से कोई भी नाम हो आप बता देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला आजार निम्न के द्वारा प्रसारित होती है। किसके द्वारा प्रसारित होता है? चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं। ये टीजीटी 2003 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा सी, सैंड फ्लाई के द्वारा। सैंड फ्लाई यानी बालू मक्खी। मैंने जो रेत मक्खी बताया है, चाहे रेत मक्खी कहो, चाहे बालू मक्खी कहो, चाहे सैंड फ्लाई अंग्रेजी में कह दीजिए, तो काला आजार किसके द्वारा फैलेगा? सैंड फ्लाई के द्वारा फैलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंड फ्लाई किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? देखिए वही क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछे गए थे। 2002 में ही आया, वो 2003 में आया था, जो पहला क्वेश्चन बताया था वो 2013 में आया था। तो सैंड फ्लाई किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? तो क्या बताएंगे? काला आजार। काला आजार के रोगाणुओं को सैंड फ्लाई फैलाती है, चाहे रेत मक्खी कह लीजिए, चाहे फ्लीबोटोमस कह लीजिए, चाहे बालू मक्खी कह लीजिए, कोई भी हो अगर नाम तो बताएंगे काला आजार ये फैलाती है। और ये काला आजार होता है क्या? वास्तव में एक तरीके का बुखार है जो बार बार आता है, इसमें वजन वगैरह कम होता जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला आजार तथा ओरिएंटल सार रोग निम्न में से किसके द्वारा फैलते हैं? काला आजार और एक रोग आ गया ओरिएंटल सार, ये रोग निम्न में से किसके द्वारा फैलते हैं? चार चीजों के नाम, चार जीवों के नाम लिखे गए हैं, किसके द्वारा फैलते हैं? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा ए, सैंड मक्खी के द्वारा या रेत मक्खी के द्वारा या बालू मक्खी के द्वारा या फ्लीबोटोमस के द्वारा, कोई भी आप नाम बता सकते हैं, इसके द्वारा ये फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीशमैनिया डोनोवेनी से कौन सा रोग होता है?
लीशमैनिया डोनोवेनी से होने वाले रोग का नाम बताना है। सभी लोग अब तक जान चुके होंगे, बार बार करके वही क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका आंसर होगा सी, काला अजार। लीशमैनिया डोनोवेनी है क्या? तो ये संघ प्रोटोजोआ का जंतु है जिसके द्वारा क्या फैलता है? काला अजार नामक बीमारी फैल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला अजार बीमारी का वाहक है। देखिए फिर से 2010 और 2013 ये पीजीटी में पूछा गया, अभी तक टीजीटी में आया था, अब ये पीजीटी में आया 2010 में और 13 में। काला अजार बीमारी का वाहक पूछा गया है, तो क्या बताएंगे? फ्लीबोटोमस, क्योंकि इसमें रेत मक्खी है नहीं, बालू मक्खी है नहीं, सैंड फ्लाई है नहीं, तो क्या बताएंगे? फ्लीबोटोमस, क्योंकि वो उसी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाओं में सुफनर के बिंदु दिखाई देते हैं। लाल रुधिर कणिकाओं में सुफनर के बिंदु कहाँ दिखाई देते हैं या किसके कारण दिखाई देते हैं? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, लाल रुधिर कणिकाओं में या आरबीसी में सुफनर के बिंदु मलेरिया के कारण दिखाई देते हैं। आपको बता दें कि मनुष्य के लाल रुधिर कणिकाओं या आरबीसी में सुफनर के बिंदु मलेरिया रोग के दौरान एक विशेष अवस्था में दिखाई देते हैं, एक विशेष स्टेज होती है तब दिखाई देते हैं, जब मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के क्रिप्टोमेरोजोइट्स आरबीसी में प्रवेश करते हैं। जो मलेरिया परजीवी होता है प्लाज्मोडियम, ये प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के जो मेरोजोइट्स होते हैं ये आरबीसी में घुस जाते हैं, आपकी लाल रुधिर कणिकाओं में घुस जाते हैं। तो जब प्रवेश करते हैं तो क्रमशः सिग्नेट रिंग अवस्था और अमीबी अवस्था प्रदर्शित करते हैं। सिग्नेट रिंग अवस्था यानी प्रवेश करने के बाद क्या करते हैं, सिग्नेट रिंग अवस्था और अमीबी अवस्था प्रदर्शित करते हैं। अमीबी अवस्था में नारंगी या पीले रंग के सुफनर डाट दिखाई देते हैं, उसी को यहाँ पर बताया गया था। यदि आप लोग मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र देखना चाहते हैं, प्रोटोजोआ संघ का कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है और फुल प्रोटोजोआ संघ के बारे में आप लोग जाकर के जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जाए आप लोग तुरंत बता लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ का एक वर्ग जिसमें केवल आंतरिक परजीवी सम्मिलित हैं क्या कहलाता है? प्रोटोजोआ का एक ऐसा वर्ग जिसमें केवल आंतरिक परजीवी, परजीवी दो प्रकार के होते हैं, बाह्य परजीवी और आंतरिक परजीवी। यहाँ पर कहा गया है केवल आंतरिक परजीवी सम्मिलित हैं, ऐसे वर्ग को क्या कहा जाता है? टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, स्पोरोजोआ। स्पोरोजोआ के अंतर्गत केवल आंतरिक परजीवी हैं। आप लोगों को बता दें कि संघ प्रोटोजोआ वर्ग के स्पोरोजोआ के अंतर्गत केवल अंतः परजीवी आते हैं और इनमें गमन या चलन के लिए उपांग अनुपस्थित होते हैं या कह लीजिए कि उपांग नहीं पाए जाते हैं और प्रायः बीजाणु जनन द्वारा होता है इनमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में पोषण कैसा होता है? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि अमीबा में पोषण कैसा होता है, तो आंसर होगा इसका सी, अमीबा में होलोजोइक पोषण होता है। तो होलोजोइक न्यूट्रिशन होता है और यह सर्वाहारी होता है। सर्वाहारी अर्थात सभी प्रकार के जलीय सूक्ष्म जीवों को खाता है ये, चाहे जो हो सबको खा जाए, सर्वाहारी हो गया। जैसे उसके पश्चात अपनी कोशिका के अंदर खाद्यधानी में इसका पाचन हो जाता है, क्योंकि ये खाद्यधानी के रूप में भोजन को अंदर करता है तो खाद्यधानी में ही वो जो फूड वैक्यूल्स होती हैं उसी में उसका पाचन हो जाता है और पाचन अंतःकोशिकीय प्रकार का इसमें पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजांट अवस्था पाई जाती है। मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजांट अवस्था किसमें पाई जाती है? तो पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, मानव के लाल रुधिराणुओं में। यदि आप लोग मलेरिया परजीवी का जीवन चक्र देखना चाहते हैं तो मैंने चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग जाकर के वीडियो को देख सकते हैं, समझ सकते हैं, डिटेल से मैंने समझाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजांट अवस्था होती है। देखिए फिर से वही क्वेश्चन आया, घुमाकर पूछा गया है 2010 में, तो इसका आंसर होगा सी, मानव के लाल रुधिराणुओं में। एक क्वेश्चन कई कई बार घुमा घुमा करके पूछा जाता है, थोड़ा सा बदल देते हैं और पूछा जाता है, इसलिए सभी क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेचिस उत्पन्न करने वाला कारक है। इनमें से ऐसा कौन सा जीव है जो पेचिस उत्पन्न करता है? तो हम सभी लोग जानते हैं एंट अमीबा हिस्टोलिटिका के द्वारा पेचिस नामक रोग उत्पन्न हो जाता है। इसका आंसर सही होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में होती है। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका में क्या होती है? 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, संकुचित धानी अनुपस्थित होती है। संकुचित धानी या संकुचनशील धानी कोशिका में परासरण नियंत्रण का कार्य करती है, कोशिका में परासरण नियंत्रण का कार्य करती है। और एंट अमीबा हिस्टोलिटिका एक परजीवी प्रोटोजोआ है जो कि मनुष्य की आंत में रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मानव परजीवी प्रोटोजोआ मनुष्य के मुख में पाया जाता है और मसूढ़ों को क्षति पहुंचाता है? ऐसा कौन सा मानव में परजीवी पाया जाता है प्रोटोजोआ संघ का जो मसूढ़ों को क्षति पहुंचाता है? तो आंसर होगा इसका पहला, Entamoeba gingivalis. Entamoeba gingivalis मसूढ़ों को क्षति पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ के जंतुओं में संकुचनशील धानी का कार्य है। प्रोटोजोआ संघ के जंतुओं में संकुचनशील धानी का क्या कार्य है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, परासरण नियंत्रण का कार्य करती है संकुचनशील धानी। बता दें कि यह उनकी कोशिकाओं में जल का नियंत्रण करती है, यानी प्रोटोजोआ संघ की कोशिकाएं जो होती हैं उनमें जल का नियंत्रण करती है और केवल ताजे जल में रहने वाले प्रोटोजोआ में होता है ये, जो फ्रेश वाटर में रहते हैं उनमें संकुचनशील धानी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्य कथन पहचानिए। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें सत्य कथन पहचानना है। 2011 में पूछा गया था टीजीटी में क्वेश्चन, तो इसका आंसर होगा पहला, प्रोटोजोआ अधिकतर विषमपोषी होते हैं। बता दें कि संघ प्रोटोजोआ के अंतर्गत आने वाले समस्त जीव एक कोशिकीय होते हैं और इनकी कोशिकाएं कैसी होती हैं? प्रोकैरियोटिक होती हैं और ये अधिकतर विषमपोषी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में संयुग्मन में किसका आदान प्रदान होता है? यानी पैरामीशियम में जब संयुग्मन होने लगता है तो किसका आदान प्रदान होता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताना है। तो आंसर होगा इसका पहला, लघु केंद्रिका का आदान प्रदान होता है। बता दें कि पैरामीशियम में दो या दो से अधिक केंद्रक पाए जाते हैं और बड़े केंद्रक को गुरु केंद्रक कहा जाता है और छोटे केंद्रक को लघु केंद्रक कहा जाता है। लघु केंद्रक जनन में भाग लेता है और गुरु केंद्रक सामान्य उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था होती है। मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था कौन सी होती है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताना है। पोषाणु, खंडाणु, बीजाणु, पुटी। मलेरिया परजीवी की संक्रामक अवस्था कौन सी होती है? आंसर होगा इसका सी, बीजाणु संक्रामक अवस्था होती है। बता दें कि मलेरिया परजीवी होता है प्लाज्मोडियम और प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र दो पोषदों में पूर्ण होता है, दो होस्ट में पूर्ण होता है, एक तो मनुष्य और दूसरा मादा एनाफिलीज मच्छर। मनुष्य के लिए इसकी संक्रामक अवस्था बीजाणु होती है जो कि एनाफिलीज मच्छर की लार ग्रंथियों में होते हैं और इसके काटने से रुधिर में प्रवेश कर जाते हैं। यदि आप लोग मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग जाकर के फुल जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के गैमेटोसाइट बनते हैं। चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं, जल्दी से सोचिए और बताइए। ये क्वेश्चन टीजीटी 1999 में प्रश्न पूछा गया था कि मलेरिया परजीवी के गैमेटोसाइट बनते हैं, किसमें बनेंगे? आंसर सही होगा इसका बी, मनुष्य के रक्त में बनेंगे। मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम होता है। मलेरिया परजीवी कौन होगा? प्लाज्मोडियम होता है। और प्लाज्मोडियम संघ प्रोटोजोआ का जंतु है और यह प्लाज्मोडियम दो जंतुओं में अपनी लाइफ साइकिल पूरी करता है। पहला पोषक है या पहला जंतु है मनुष्य और दूसरा होता है मच्छर। मलेरिया का वाहक, वाहक यानी फैलाने वाला कौन है? तो मादा एनाफिलीज मच्छर है जो मलेरिया के वाहक को फैलाता है और जिस जंतु से होता है उसे क्या कहते हैं? प्लाज्मोडियम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइटोपाइंग पाया जाता है किसमें? चार ऑप्शन दिए गए हैं। साइटोपाइंग किसमें पाया जाता है? आंसर सही होगा इसका पहला, पैरामीशियम में साइटोफाइंग पाया जाता है। बता दें कि साइटोपाइंग पैरामीशियम के खाद्य उपकरण होते हैं और पैरामीशियम में शरीर के दाएं भाग में एक अस्थायी भाग खुला होता है जिसे साइटोपाइन कहा जाता है। यानी दाएं भाग में एक अस्थायी या टेम्प्रोरी खुला भाग होता है, उसी खुले भाग को क्या कहते हैं? साइटोपाइन कहा जाता है। इसका निर्माण तब होता है जब अपचे पदार्थ शरीर से बाहर निकलते हैं, यानी अनडाइजेस्टेड जो फूड होता है वो बाहर निकलता है, तब साइटोफाइन का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका द्वारा जल पीने की प्रक्रिया को कहते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। कोशिका के द्वारा जल पीने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, पिनोसाइटोसिस। पिनोसाइटोसिस कहा जाता है किसको? कोशिका द्वारा जल पीने की प्रक्रिया को। बता दें कि कोशिका द्वारा बाह्य माध्यम से किसी द्रवीय पदार्थ को ग्रहण करने की प्रक्रिया पिनोसाइटोसिस कहलाती है। यानी बाहरी माध्यम से किसी भी लिक्विड को ग्रहण करने की, एक्सेप्ट करने की, एब्सॉर्ब करने की प्रक्रिया को पिनोसाइटोसिस कहा जाता है। जबकि ठोस पदार्थ को ग्रहण करना भक्षण कहलाता है, फाइगोसाइटोसिस कहलाता है। यानी लिक्विड पदार्थ को ग्रहण किया जाएगा तो पिनोसाइटोसिस कहलाएगा और ठोस पदार्थों को ग्रहण किया जाएगा तो फाइगोसाइटोसिस कहलाएगा। तो कोशिका द्वारा जल पीने की क्रिया क्या हुई? क्योंकि ये लिक्विड है तो पिनोसाइटोसिस हो जाएगा, अगर ठोस पदार्थ होता तो फाइगोसाइटोसिस हो जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा के पादाभ इसके लिए महत्वपूर्ण हैं। किस चीज के लिए अमीबा के पादाभ महत्वपूर्ण होते हैं? टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, गमन एवं भोजन ग्रहण करने के लिए अमीबा के पादाभ महत्वपूर्ण होते हैं। आपको बता दें कि जीवित अमीबा की सतह के चारों तरफ जीवद्रव्य के छोटे-छोटे से उभार निरंतर बनते रहते हैं और मिटते रहते हैं, या कह लीजिए कि विलीन होते रहते हैं, बनते हैं फिर मिट जाते हैं, बनते हैं फिर मिट जाते हैं। और इन्हीं उभारों को, जो उभार बनते हैं, इन्हीं उभारों को पादाभ कहा जाता है, या कह लीजिए कि कूटपाद कहा जाता है। यदि अमीबा के बारे में और अधिक डिटेल से जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है और मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अमीबा में पादाभ के दो महत्वपूर्ण कार्य होते हैं। पहला तो गमन, यानी लोकोमोशन करते हैं, गमन करते हैं पादाभ की सहायता से, और दूसरा पादाभ की सहायता से भोजन ग्रहण भी करते हैं, फूड इंजेशन भी पादाभों की सहायता से ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में भोजन ग्रहण की विधि है। पैरामीशियम में भोजन ग्रहण की विधि को क्या कहा जाता है? आंसर होगा पहला, होलोजोइक कहा जाता है। बता दें कि जब बाह्य भोजन को उसके पूर्ण रूप में किसी ग्राही अंग द्वारा ग्रहण किया जाता है तो उसे होलोजोइक विधि कहा जाता है। जैसे पैरामीशियम, अमीबा और अधिकांश जंतु जो होते हैं ऐसे उनमें होलोजोइक प्रकार का भोजन ग्रहण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में साइक्लोसिस की परिघटना का संबंध होता है किससे? पैरामीशियम में जो साइक्लोसिस की परिघटना होती है इसका संबंध किससे होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका आंसर होगा सी, पाचन से होता है। बता दें कि पैरामीशियम में भोजन अंतर्ग्रहण करने के बाद साइटोफेरिंक्स में पहुंचता है। जब अंतर्ग्रहण हो जाता है तो साइटोफेरिंक्स में पहुंचता है, जहां से खाद्यधानी या फूड वैक्यूल में आता है और इसके बाद खाद्यधानी साइक्लोसिस द्वारा लगातार कोशिका द्रव्य में घूमती रहती है, घूमती रहती है और इसके अंदर भोजन का पाचन होता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम में लघु युग्मक और गुर युग्मक बनाते हैं। प्लाज्मोडियम जो होता है उसमें लघु युग्मक और गुर युग्मक क्या बनाते हैं? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, युग्मनज बनाते हैं। यानी लघु युग्मज और गुर युग्मज मिलकर युग्मनज का निर्माण करते हैं या जायगोट का निर्माण करते हैं।
और इनमें से कुछ मीरोजोइट्स युग्मक कोशिकाएं बनाते हैं या गैमेटोसाइट्स बनाते हैं, जो दो प्रकार के होते हैं, लघु युग्मक कोशिका और गुरु युग्मक कोशिका, यानी माइक्रोगैमेटोफाइट्स और मैक्रोगैमेटोफाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के संक्रामक चरण को कहा जाता है। प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के संक्रामक चरण को क्या कहा जाता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो इसका आंसर सही होगा सी, बीजाणुज कहा जाता है। बीजाणुज मनुष्य के लिए प्लाज्मोडियम वाइवैक्स की संक्रामक अवस्था बीजाणुज या स्पोरोजोइट्स होती है। दूसरी भाषा में कहें तो स्पोरोजोइट्स होती है और इसका निर्माण मादा एनाफिलीज के आमाशय की दीवार में होता है। जो मादा एनाफिलीज मच्छर होता है उसकी जो स्टमक वाल होती है उसमें इसका निर्माण होता है, जहां से ये लार ग्रंथियों में एकत्रित हो जाते हैं और मच्छर के काटने पर मनुष्य के शरीर के अंदर चले जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के लिए प्लाज्मोडियम की संक्रमण प्रावस्था कौन सी है? मानव के लिए या मनुष्य के लिए प्लाज्मोडियम की संक्रमण प्रावस्था कौन सी है? आंसर सही होगा इसमें से पहला स्पोरोजोइट्स होती है। टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोसिना पैल्पैलिस किसका जंतु वैज्ञानिक नाम है? ग्लोसिना पैल्पैलिस किसका जंतु वैज्ञानिक नाम है ये बताना है। टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला सीसी मक्खी का
जंतु वैज्ञानिक नाम ग्लॉसिना पैल्पैलिस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विखंडन जो प्रजनन की एक विधि है सामान्यतः निम्न में से किसमें पाई जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, किसमें पाई जाती है? आंसर सही होगा पहला, प्रोटोजोआ में पाई जाती है। तो विखंडन जीवों का एक प्रकार का अलैंगिक जनन होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और यह क्रिया पूरी तरह से विकसित मूल कोशिका या पेरेंट सेल में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंचनशील रिक्तिका पाई जाती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, अमीबा में, यूग्लिना में, पैरामीशियम में, इन सभी में कुंचनशील रिक्तिका किसमें पाई जाती है? टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताना है। आंसर होगा डी, अमीबा में भी, यूग्लिना में भी, पैरामीशियम में भी, इन तीनों में कुंचनशील रिक्तिकाएं पाई जाती हैं, इसलिए ऑप्शन से होगा इसमें से डी, इन सभी में। बता दें कि कुंचनशील रिक्तिका ताजे जल या अलवणीय जल में पाए जाने वाले एक कोशिकीय प्रोटोजोआ में पाया जाता है। उपर्युक्त तो सभी विकल्पों में यह पाया जाता है और यह उनकी कोशिका में जल नियंत्रण का कार्य करता है या ऑस्मो रेगुलेशन का कार्य करता है।
एस्कान नाल प्रणाली पाई जाती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं आप लोग के सामने, इसमें से बताना है कि एस्कान नाल प्रणाली किसमें पाई जाती है। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था ये। आपको बता दें कि कैनाल सिस्टम को नाल प्रणाली कहा जाता है, नाल प्रणाली या कैनाल सिस्टम कहा जाता है। और जो स्पंज होते हैं पोरीफेरा संघ में, पोरीफेरा संघ के स्पंजों का ये विशेष लक्षण होता है। कौन? नाल प्रणाली वाला। और स्पंजों की देह भित्ति जो होती है, जो बॉडी वॉल होती है, इस पे नाल प्रणाली पाई जाती है, यानी बिल्कुल अंदर खोखला होता है, उसी को नाल प्रणाली कहा जाता है। और ये कई प्रकार के होते हैं, जैसे स्कान, साइकान, ल्यूकान आदि प्रकार के पाए जाते हैं। तो इसका आंसर होगा सी, ल्यूकोसोलेनिया में स्कान नाल प्रणाली पाई जाती है। इसी तरह से साइकान प्रणाली स्काइफा में पाई जाती है और ल्यूकान प्रणाली स्पॉन्जिला में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोती उद्योग के लिए कौन सा स्पंज हानिकारक होता है? मोती उद्योग के लिए यह क्वेश्चन पीजीटी 2010 में पूछा गया था कि मोती उद्योग के लिए कौन सा ऐसा स्पंज है जो हानिकारक होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आंसर सही होगा डी, क्लियोना। क्लियोना स्पंज मोती उद्योग के लिए हानिकारक स्पंज होता है। बता दें कैसे, तो क्लियोना को सामान्यतः बोरिंग स्पंज के नाम से जाना जाता है। जो क्लियोना है इसको सामान्य रूप से बोरिंग स्पंज भी कहा जाता है और यह स्पंज
ओइस्टर तथा मसेल की खोल में सुरंग बना देता है। ओइस्टर क्या है? तो मोती प्रदान करने वाला मोलस्का होता है, इसके खोल में सुरंग बना देता है। और मसेल क्या है? तो खाद के रूप में प्रयुक्त होने वाला है, तो इसमें सुरंग बना देता है, छिद्र कर देता है। सुरंग यानी छिद्र कर देता है, इन्हें नष्ट कर देता है। इसीलिए कहा गया है कि मोती उद्योग के लिए कौन सा स्पंज हानिकारक है? तो क्लियोना, क्योंकि इसको बोरिंग स्पंज कहा जाता है और ये छिद्र बना देता है, बिल कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलवणीय जल का स्पंज है। अलवणीय जल का स्पंज कौन सा होगा बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, स्पंजिला अलवणीय जल का स्पंज होता है। बताते चलें कि अधिकांशतः स्पंज समुद्री जल में पाए जाते हैं। बहुत सारे स्पंज जो होते हैं, अधिकतर जो होते हैं स्पंज, वो समुद्री जल या मैराइन वाटर में पाए जाते हैं और ताजे जल या अलवणीय जल में बहुत कम स्पंज पाए जाते हैं, कम संख्या में होते हैं। स्पंजिला एक ऐसा स्पंज है जो अलवणीय जल में पाया जाता है या फ्रेश वाटर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलांचली जंतु पाए जाते हैं। बेलांचली जंतु कहाँ पाए जाते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर बताना है। आंसर होगा इसका बी, समुद्री जल में किनारों की तरफ बेलांचली जंतु पाए जाते हैं। बता दें कि समुद्री किनारों पर रहने वाले जंतुओं को बेलांचली जंतु कहा जाता है। यानी जो समुद्र के किनारों पर जंतु रहते हैं उन एनिमल्स को क्या कहते हैं? बेलांचली जंतु कहते हैं। और गहरे समुद्र में रहने वाले जंतु क्या कहलाते हैं? पिलेजिक जंतु कहलाते हैं। और समुद्र की तली पर रहने वाले बेंथिक कहलाते हैं। तो जो समुद्र के किनारे पर रहते हैं उन्हें बेलांचली जंतु कहा जाता है, जो गहरे समुद्र में रहते हैं उन्हें पिलेजिक जंतु कहते हैं, और जो समुद्र की तली पर रहते हैं उन्हें बेंथिक जंतु कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजों में कंटिकाएं बनती हैं, किसके द्वारा बनती हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2009 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, स्पंजों में कंटिकाएं किसके द्वारा बनती हैं? इसका आंसर होगा सी, कंकजन कोशिकाओं के द्वारा स्पंजों में कंटिकाओं का निर्माण होता है। जो कंकजन कोशिकाएं होती हैं ये कंटिकाओं का निर्माण करती हैं या स्पिक्यूल्स का निर्माण करती हैं, और संचयान जो होते हैं ये खाद्य पदार्थों का संग्रह करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानवर जो समुद्र के तल में रहता है कहलाता है। समुद्र के तल में रहने वाला जानवर क्या कहलाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, नितलस्थ। समुद्र के तल में रहने वाले क्या कहलाते हैं? नितलस्थ कहलाते हैं। ऐसे जानवर जो समुद्र के तल में रहते हैं नितलस्थ कहा जाता है। और बहते हुए जल में रहने वाले जंतु क्या कहलाते हैं? सरित जीवी, सरित जीवी कहलाते हैं। और स्थिर जलाशयों में जो जंतु रहते हैं उन्हें सरोजीवी कहा जाता है, सरोजीवी। और समुद्री जल में स्वतंत्र रूप से रहने वाले जंतुओं को अनबुद्धि कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतुओं के एबाइसल रूप पाए जाते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? जंतुओं के एबाइसल रूप किसमें पाए जाते हैं? आंसर सही होगा पहला, गहरे समुद्र में पाए जाते हैं। बता दें कि गहरे समुद्र में रहने वाले जंतु जो 4000 से 7000 मीटर की गहराई में पाए जाते हैं, समुद्र के अंदर 4000 से 7000 की मीटर तक की गहराई तक पाए जाने वाले जंतु एबाइसल जंतु कहलाते हैं, एबाइसल जंतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाथ स्पंज है, इनमें से कौन सा ऐसा स्पंज है जिसे बाथ स्पंज कहा जाता है? टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, यूस्पंजिया बाथ स्पंज कहलाता है। बाथ स्पंज किसे कहते हैं? यूस्पंजिया को बाथ स्पंज बोला जाता है। बता दें कि यूस्पंजिया का साधारण नाम बाथ स्पंज है। साधारण नाम क्या है? बाथ स्पंज। और इसका कंकाल दृढ़ श्रृंगी स्पंजी तंतुओं का बना होता है। जो कंकाल होता है वो दृढ़ स्पंजी तंतुओं का बना होता है और कंकाल का रंग उड़ाकर सुखा लिया जाता है और उससे स्नान के लिए प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रकार की कोशिकाएं स्पंज में भोजन का संचय करती हैं? इनमें से कौन सी ऐसी कोशिकाएं हैं जो स्पंजों में भोजन का संचय करती हैं? दो बार क्वेश्चन पूछा गया 2004 और 2013 में पीजीटी में। इसका आंसर होगा डी, थीसोसाइट्स। थीसोसाइट्स प्रकार की कोशिकाएं स्पंज में भोजन का संचय करती हैं। बता दें कि स्पंज की देहभित्ति में तीन स्तर होते हैं और जिनमें से विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। इनमें थीसोसाइट्स जो होती हैं मीसोफिल स्तर में होती हैं, जो भोजन का संचय करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंज में कसाभ युक्त कोशिकाएं होती हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, स्पंज में कसाभ युक्त कोशिकाएं बताना है। टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, कोएनोसाइट्स। कोएनोसाइट्स आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंज में कसाब युक्त कोशिकाएं होती हैं। देखिए फिर से ये पीजीटी 2011 में आया, वो टीजीटी 1999 में पूछा गया था। स्पंज में कसाब युक्त कोशिकाएं होती हैं, आंसर होगा क्या? सी, कोएनोसाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलिका में कंटिका के निर्माण के लिए सिलिका। चार ऑप्शन दिए गए हैं, सिलिका में कंटिका के निर्माण के लिए सिलिका, तो आंसर होगा इसमें से डी,
स्पंज द्वारा समुद्री जल से निष्कासित किया जाता है। सिलिका में कंटिका के निर्माण के लिए सिलिका कहाँ से निकाला जाता है? स्पंज के द्वारा समुद्री जल से निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरागैस्ट्रिक कैविटी का दूसरा नाम है क्या? इनमें से दूसरा नाम होगा पैरागैस्ट्रिक कैविटी का, तो आंसर से होगा सी, स्पेंजोसील। स्पेंजोसील पैरागैस्ट्रिक कैविटी का दूसरा नाम है। आपको बता दें कि स्पंजों की केंद्रीय गुहा को स्पंजोसील कहा जाता है। जो स्पंजों की केंद्रीय गुहा होती है, बीच की गुहा होती है, उसको स्पंजोसील कहा जाता है और इसी को पैरागैस्ट्रिक गुहा भी कहते हैं या पैरागैस्ट्रिक कैविटी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री अखरोट किस संघ में आते हैं? समुद्री अखरोट किस संघ में आते हैं? पीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, टीनोफोरा में, यानी टीनोफोरा संघ में समुद्री अखरोट आते हैं। आपको बता दें कि समुद्री अखरोट टीनोफोरा संघ के जंतुओं को कहा जाता है। टीनोफोरा संघ के जो जंतु होते हैं, इन जंतुओं को समुद्री अखरोट कहा जाता है। इन्हें काम्ब जेली या समुद्री अखरोट भी कहते हैं, काम्ब जेली भी कहा जाता है, क्योंकि इनके शरीर पर आठ अनुदैर्ध्य प्लेट्स पाए जाते हैं, इसीलिए इनको क्या कहते हैं? समुद्री अखरोट कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है,
फंजिया का साधारण नाम है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने लिखे गए हैं, इसमें से फंजिया का साधारण नाम क्या है उसे बताना है। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा पहला, कुकुरमुत्ता कोरल फंजिया का साधारण नाम होता है। और इसी तरह से जो लाल कोरल होता है, लाल कोरल कोरेलियम का साधारण नाम है, कोरेलियम का साधारण नाम। और जो मस्तिष्क कोरल होता है, मस्तिष्क कोरल मिएनडिरना का साधारण नाम है, मिएनडिरना। और आर्गन पाइप कोरल ये ट्यूबीपोरा का साधारण नाम होता है, या आर्गन पाइप कोरल ट्यूबीपोरा को कहा जाता है। तो इतने सारे साधारण नाम मैंने बताए हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप तुरंत बता लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपता देखी जाती है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से किसमें बहुरूपता देखी जाती है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, सीलेंट्रेटा में बहुरूपता देखी जाती है। आपको बता दें कि सीलेंट्रेटा संघ के जंतुओं में शरीर के कई रूप देखे जाते हैं। जो सीलेंट्रेटा संघ के जंतु होते हैं, इनके शरीर के कई सारे रूप होते हैं, जिसे बहुरूपता कहा जाता है, या अंग्रेजी में कहें तो पॉलीमॉर्फिज्म कहा जाता है। ये मुख्यतः दो रूपों में होते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा, दो रूपों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस पाया जाता है। मेटाजेनेसिस किसमें पाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये पीजीटी में दो बार क्वेश्चन आया, 2010 में आया और 2013 में आया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस पाया जाता है किसमें? आंसर सही होगा बी, ओबेलिया में मेटाजेनेसिस पाया जाता है। आपको बता दें कि संघ सिलेंट्रेटा के कुछ जंतुओं में अलैंगिक तथा लैंगिक अवस्थाओं का जीवन चक्र में पीढ़ी एकांतरण होता रहता है, इसे ही मेटाजेनेसिस कहा जाता है। यानी जो सिलेंट्रेटा संघ के कुछ जंतु होते हैं, उन जंतुओं में अलैंगिक और लैंगिक जीवन चक्र में पीढ़ी एकांतरण या कह लीजिए कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता रहता है, इसी चीज को मेटाजेनेसिस बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलती है? देखिए वो क्वेश्चन पीजीटी 2010 और 13 में पूछा गया था, उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया टीजीटी 2011 में, मेटाजेनेसिस किस वर्ग के जंतुओं में देखने को मिलती है, इस तरह से पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? पहला, हाइड्रोजोआ में मेटाजेनेसिस देखने को मिलती है। आपको बता दें कि संघ सेलेंट्रेटा के कुछ जंतुओं में अलैंगिक और लैंगिक अवस्थाओं का जीवन चक्र पीढ़ी एकांतरण में होता रहता है। यानी अभी मैंने बताया था अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता रहता है और इसे ही मेटाजेनेसिस कहा जाता है। सामान्यतः वर्ग हाइड्रोजोआ के जंतुओं जैसे ओबिलिया आदि में मेटाजेनेसिस देखने को मिलती है। तो हाइड्रोजोआ है क्या? तो वास्तव में हाइड्रोजोआ वर्ग है किसका? संघ सेलेंट्रेटा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को मिलती है। देखिए फिर से वही क्वेश्चन आया, किसमें देखने को मिलती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें कौन सा सही होगा? सी, कुछ सेलेंट्रेट में मेटाजेनेसिस की परिघटना देखने को मिलती है। और वास्तव में मेटाजेनेसिस होती क्या है? तो जो सेलेंट्रेटा संघ के कुछ जंतु होते हैं, इनमें अलैंगिक और लैंगिक अवस्थाओं में जीवन चक्र अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन चलता रहता है, उसे ही मेटाजेनेसिस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफायरा लार्वा किसके जीवन चक्र में होता है? जल्दी से सोचिए और बताइए किसके जीवन चक्र में होगा। टीजीटी 2010 में क्वेश्चन आया था ये। इफायरा लार्वा किसके जीवन चक्र में होगा? आंसर होगा इसका पहला, आरेलिया के जीवन चक्र में इफायरा लार्वा होता है। बता दें कि आरेलिया में तीन लार्वा अवस्थाएं पाई जाती हैं। प्लैनुला पहली अवस्था क्या है? प्लैनुला। दूसरी है स्काइफिस्टोमा तथा तीसरी है इफायरा। ये तीन अवस्थाएं हो गई, प्लैनुला, स्काइफिस्टोमा और इफायरा। ओबिलिया में केवल प्लैनुला लार्वा अवस्था पाई जाती है। जो ओबिलिया है इसमें केवल प्लैनुला लार्वा अवस्था होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ ज्वालामुखीय द्वीपों के तटों के पास पाई जाने वाली प्रवाल भित्ति कहलाती है। कुछ ज्वालामुखी द्वीपों के तटों के पास यानी किनारों के पास पाई जाने वाली प्रवाल भित्ति क्या कहलाती है?
आंसर होगा इसका डी, तटीय प्रवाल भित्ति कहलाती है। आपको बता दें कि प्रवाल भित्ति को अंग्रेजी में कोरल रीफ्स बोला जाता है और ये कैल्शियम कार्बोनेट की बनी विशेष प्रकार की संरचना होती है जो कि गर्म तथा छिछले समुद्र में बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरल चट्टाने कौन से जंतु बनाते हैं? कोरल चट्टाने कौन से जंतु बनाते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था ये। इसका आंसर होगा डी, सीलेंट्रेट कोरल चट्टाने बनाते हैं। जो सीलेंट्रेटा होते हैं वो कोरल चट्टानों का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक कोरल नहीं है? इनमें से कौन एक कोरल नहीं है बताना है। आंसर होगा डी, साइनिया कोरल नहीं है, बाकी तीनों ऑप्शन कोरल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जंतु परजीवी नहीं है? ऐसा कौन सा जंतु है जो परजीवी नहीं है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था। मच्छर, फीताकृमि, समुद्री एनीमोन, जोंक, परजीवी कौन सा नहीं है? आंसर होगा सी, समुद्री एनीमोन परजीवी नहीं है। बता दें कि फीताकृमि, जोंक तथा मच्छर परजीवी होते हैं, लेकिन जो समुद्री एनीमोन है यह एक सहभोजी है जो कि एक गैस्ट्रोपोड मोलस्क के खाली पड़े खोल से जुड़ा होता है। जो गैस्ट्रोपोड मोलस्क होते हैं उसके खाली पड़े खोल से जुड़ा हुआ होता है, जिसमें हर्मिट क्रैब रहते हैं। हर्मिट जो क्रैब होते हैं वो इसी के अंदर रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में पुनर्जनन होता है। हाइड्रा में पुनर्जनन होता है किससे होगा? तो इसका आंसर होगा सी, मार्फोलैक्सिस से होता है, मार्फोलैक्सिस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा में शारीरिक संगठन होता है कैसा? हाइड्रा में कैसा शारीरिक संगठन पाया जाता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, ऊतकीय स्तर का शारीरिक संगठन हाइड्रा में पाया जाता है। बता दें कि हाइड्रा में बहुत सी कोशिकाएं आपस में मिलकर एक समान कार्य करने के लिए व्यवस्थित होती हैं। बहुत सारी कोशिकाएं जो होती हैं आपस में मिल जाती हैं और मिल करके एक समान कार्य करने के लिए व्यवस्थित हो जाती हैं। इसीलिए शरीर संगठन बहुकोशिकीय स्तर का अर्थात ऊतकीय स्तर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है लेकिन मस्तिष्क नहीं होता? ऐसा कौन सा जंतु है जिनमें तंत्रिका तंत्र होता है लेकिन मस्तिष्क नहीं होता? अमीबा, हाइड्रा, तिलचट्टा, केचुआ। टीजीटी 2009 में एक क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, हाइड्रा में तंत्रिका तंत्र पाया जाता है लेकिन मस्तिष्क नहीं होता। आपको बता दें कि हाइड्रा में अध्रुवीय तंत्रिका तंत्र कोशिकाओं का एक तंत्रिका जाल या नर्व नेट पाया जाता है जो कि अल्प विकसित तंत्रिका तंत्र का निर्माण करता है और इसमें मस्तिष्क नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुरूपी प्राणी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो बहुरूपी प्राणी है? तो आंसर सही होगा इसका पहला, हाइड्रेक्टीनिया, हाइड्रेक्टीनिया जो होता है ये बहुरूपी प्राणी होता है। बता दें ये हाइड्रेक्टीनिया जो है ये एक सिलेंट्रेट है और इसकी कॉलोनी में विभिन्न प्रकार के पॉलिप सदस्य होते हैं, जैसे गैस्ट्रोजॉइड्स, डैक्टिलोजॉइड्स और टेंटक्लोजॉइड्स, एस्टेक्लोजॉइड्स, गोनोजॉइड्स आदि बहुत सारे होते हैं और इसीलिए इसे बहुरूपी प्राणी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंसिका क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि दंसिका क्या है। इसका आंसर होगा सी, एक कोशिका का भाग दंसिका कहलाता है। बता दें कि दंसिका या निमेटोसाइट्स की उपस्थिति सीलेंट्रेटा संघ के जंतुओं का विशेष लक्षण होता है। दंसिका को निमेटोसाइट्स कहा जाता है और इनकी उपस्थिति सीलेंट्रेटा संघ के जंतुओं का विशेष लक्षण, यानी इसमें दंश कोशिकाएं विशेष लक्षण होती हैं। ये नीडोसाइट या नीडोब्लास्ट नामक विशेष कोशिका से उत्पन्न कोशिकांग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ किसमें होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से किसमें हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा डी, निमेटोसिस्ट में हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला पदार्थ पाया जाता है। यानी जो हाइड्रा होता है, हाइड्रा की जो दंश कोशिकाएं होती हैं इनसे एक विषैला पदार्थ स्रावित होता है जिसे हिप्नोटॉक्सिन बोला जाता है और निमेटोसिस्ट की सहायता से ही हाइड्रा अपना शिकार पकड़ता है और अपनी सुरक्षा भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की दंश कोशिका से निकलने वाला विषैला द्रव है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। हाइड्रा की दंश कोशिका से कौन सा विषैला द्रव निकलता है? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, हिप्नोटॉक्सिन। हिप्नोटॉक्सिन नामक विषैला द्रव निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा के निमेटोसिस्ट में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ है। देखिए दो बार क्वेश्चन आया, वो टीजीटी 2013 में आया, ये टीजीटी 2010 में आ चुका था उसके पहले ही। तो इसका आंसर होगा पहला, हिप्नोटॉक्सिन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे आप लोग। हाइड्रा के निमेटोसिस्ट में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ क्या होगा? हिप्नोटॉक्सिन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंसिका निम्न में पाई जाती है। दंसिका किसमें पाई जाती है? पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, निमेटोड्स, एनिलिडा। किसमें? टीजीटी 2003 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो दंसिका होती है, जो दंश कोशिकाएं होती हैं, ये दंश कोशिकाएं सीलेंट्रेटा संघ के जंतुओं में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं हैं। ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं कौन सी होती हैं? तो इसका आंसर होगा डी, लिथोसाइट ओबिलिया की संवेदी कोशिकाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था कि स्टेटोसिस्ट किसमें पाई जाती है? केचुए में, कॉकरोच में, ओबिलिया में, पैरामीशियम में। आंसर होगा इसका सी, ओबिलिया में स्टेटोसिस्ट पाई जाती है। बता दें कि ओबिलिया सीलेंट्रेटा संघ का एक जंतु है और इस संघ के जंतुओं में अल्प विकसित या कह लीजिए कि प्रिमिटिव तंत्रिका तंत्र पाया जाता है और इनमें स्टेटोसिस्ट नामक संतुलन अंग पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लैनुला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। प्लैनुला लार्वा किसके जीवन चक्र में बनेगा? इसका आंसर होगा बी, ओबिलिया के जीवन चक्र में प्लैनुला लार्वा बनता है। बता दें कि प्लैनुला लार्वा सीलेंट्रेटा या निडेरिया संघ के जंतुओं के जीवन चक्र में पाया जाता है, जैसे ओबिलिया आदि में, और यह स्वतंत्र रूप से तैरने वाला लार्वा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिप्लोब्लास्टिक आगुहिक अवस्था होती है किसमें? डिप्लोब्लास्टिक आगुहिक अवस्था किसमें पाई जाती है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा सी, समुद्री एनीमोन में डिप्लोब्लास्टिक आगुहिक अवस्था पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा सभी प्रकार के खाद्य पचा सकता है इसे छोड़कर, किसे छोड़कर हाइड्रा सभी प्रकार के खाद्य को पचा सकता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, स्टार्च को छोड़कर। स्टार्च को छोड़कर हाइड्रा सभी प्रकार के खाद्य को पचा सकता है। बता दें कि हाइड्रा में पाचन अंतःकोशिकीय तथा बाह्य कोशिकीय दोनों प्रकार से होता है, यानी इसमें पाचन कैसा होता है? इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रासेलुलर दोनों तरह से होता है। और यह प्रोटीन, वसा तथा कुछ सरल कार्बोहाइड्रेट का पाचन कर सकता है। यह स्टार्च का पाचन नहीं कर पाता है क्योंकि इसके पाचन से संबंधित एंजाइम इसमें नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबिलिया के भोजन ग्रहण करने वाले ज्वाइट्स कहलाते हैं। ओबिलिया के भोजन ग्रहण करने वाले ज्वाइट्स क्या कहलाते हैं? आंसर होगा इसका डी, पॉलिप कहलाते हैं। ओबिलिया एक बहुरूपी जंतु होता है और इसकी कॉलोनी में कई प्रकार के सदस्य होते हैं। इनमें पॉलिप भोजन ग्रहण का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
टीनिया सजिनेटा टीनिया सोलियम से भिन्न है क्योंकि इसमें अनुपस्थित होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से क्या अनुपस्थित होता है? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि टीनिया सजिनेटा टीनिया सोलियम से बिल्कुल अलग है क्योंकि इसमें अनुपस्थित है क्या? आंसर होगा इसका पहला, तुंडक अनुपस्थित होता है। आपको बता दें कि टीनिया सजिनेटा तथा टीनिया सोलियम दोनों ही मनुष्य की आंत के परजीवी होते हैं। ये दोनों ही जो फीताकृमि हैं, ये दोनों ही क्या होते हैं? मनुष्य के आंत के परजीवी होते हैं। इनमें शरीर तीन भागों में बटा होता है। इनका शरीर कैसे? तीन भागों में बटा।
स्कोलेक्स, ग्रीवा, स्ट्रोबिला, तीन भागों बटा। कौन कौन सा? स्कोलेक्स, ग्रीवा, स्ट्रोबिला। टीनिया सोलियम के स्कोलेक्स भाग में तुंडक, चूसक तथा हुक पाए जाते हैं। जो टीनिया सोलियम होती है फीताकृमि, इसमें क्या होता है, स्कोलेक्स जो भाग होता है उस भाग में तुंडक, चूसक और हुक पाए जाते हैं। लेकिन जो टीनिया सजिनेटा है, टीनिया सजिनेटा में तुंडक या रोस्टेलम तथा हुक नहीं होते हैं, यानी इसमें तुंडक नहीं पाया जाता है और हुक भी नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक फैसियोला हिपेटिका का लार्वा नहीं है? आंसर बताना है कौन सा फैसियोला हिपेटिका का लार्वा नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा बी, हेक्साकैंथ एक फैसियोला हिपेटिका का लार्वा नहीं है। बता दें कि फैसियोला हिपेटिका या यकृत पर्ण इसे कहा जाता है। इसे क्या कहते हैं? यकृत पर्ण भी कहते हैं। यह एक प्रकार का परजीवी होता है और इसके जीवन चक्र में पांच लार्वा अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी? Miracidium, sporocyst, redia, cercaria, metacercaria. पांच लार्वा अवस्थाएं, मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत कृमि का स्वतंत्र रूप से तैरने वाला सीलिया युक्त लार्वा है। यकृत कृमि जो होती है इसका स्वतंत्र रूप से जो तैरने वाला सीलिया युक्त लार्वा होता है उसे क्या कहा जाता है? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, मिरेसेडियम कहा जाता है। मिरेसेडियम। बता दें कि यकृत कृमि को अंग्रेजी में लीवर फ्लूक कहते हैं, लीवर फ्लूक। और ये भेड़ तथा अन्य मवेशियों जैसे बकरी, सुअर इत्यादि की यकृत की वाहिकाओं में पाया जाता है, यानी आदि के लीवर में पाया जाता है। लीवर फ्लूक भेड़ में, अन्य मवेशियों जैसे बकरी है, सुअर है आदि के लीवर में पाया जाता है। और इसके जीवन चक्र में विभिन्न अवस्थाएं होती हैं। मैंने जो अभी बताया था, मिरेसेडियम है, स्पोरोसिस्ट है, रेडिया, सर्केरिया, मेटासर्केरिया, ये सब अवस्थाएं इसके जीवन में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटा फीता कृमि होता है। सबसे छोटा फीता कृमि कौन सा है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं, तो इसका आंसर सही होगा सी, इकाइनोकोकस। इकाइनोकोकस सबसे छोटा फीता कृमि होता है। दिए गए विकल्पों में इकाइनोकोकस जो है वो सबसे छोटा फीता कृमि है और इसकी लंबाई कितनी होती है? तो इसकी लंबाई तीन से छह मिमी तक होती है और इसकी प्राथमिक पोषक जो होता है वो कुत्ता होता है। इसका प्राथमिक पोषक क्या है? कुत्ता होता है और मानव को भी ये प्रभावित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वाला कोशिकाओं का संबंध है, यानी ज्वाला कोशिकाओं का संबंध किससे होता है? श्वसन से, उत्सर्जन से, पोषण से, पाचन से। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्वाला कोशिकाओं का संबंध किससे होता है? आंसर होगा बी, उत्सर्जन से, यानी ज्वाला कोशिकाएं उत्सर्जन से संबंधित हैं। और पूछा जाए कि किस संघ में ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं, तो संघ प्लेटी हेलमिन्थीस संघ में या इन संघ के जंतुओं में ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं और ये एक्सक्रीशन या उत्सर्जन से संबंधित होती हैं। इन कोशिकाओं के बीच में एक बड़ी सी गुहा होती है, बड़ी सी कैविटी होती है और इसमें फ्लैजिला के एक सिरे आपस में मिल जाते हैं और उनकी गति में ज्वाला के समान संरचना दिखाई देती है, क्योंकि वो फ्लैजिला गति करते हैं इसलिए लगती है कि ज्वाला जल रही है, इसीलिए इनको ज्वाला कोशिकाएं कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वाला कोशिकाएं संबंधित हैं। देखिए फिर से वही क्वेश्चन आया, घुमाकर पूछा गया है टीजीटी 2011 में, और वो वाला क्वेश्चन पूछा गया था पीजीटी 2013 में। मैंने बताया था कि टीजीटी और पीजीटी में क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं। तो देखिए ज्वाला कोशिकाएं किससे संबंधित होंगी? सी, उत्सर्जन से संबंधित होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वाला कोशिका संबंधित है। देखिए फिर से वही क्वेश्चन आया, टीजीटी 2009 में ये पूछा गया था, ज्वाला कोशिका संबंधित है, किससे संबंधित होगी? तो ऑप्शन होगा पहला, उत्सर्जन तंत्र से ज्वाला कोशिका संबंधित हैं। और फिर नेक्स्ट है, ज्वाला कोशिकाएं होती हैं। देखिए फिर से वही क्वेश्चन आया, कितनी बार क्वेश्चन आया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखेंगे इसको। ज्वाला कोशिकाएं किससे होंगी? बी आंसर सही होगा इसका, उत्सर्जी से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टोमा में गायनकोफोरिक कैनाल पाई जाती है। सिस्टोमा के अंदर जो गायनकोफोरिक कैनाल पाई जाती है वो किस लिए होती है? आंसर होगा इसका पहला, नर में मादा को पकड़ने के लिए गायनकोफोरिक कैनाल पाई जाती है। आपको बता दें कि जो सिस्टोमा है इसको रुधिर फ्लूक कहा जाता है, अंग्रेजी में ब्लड फ्लूक के नाम से इसको जाना जाता है सिस्टोमा को। और यह मनुष्य की रुधिर वाहिनियों में परजीवी होता है। जो रुधिर वाहिनियां होती हैं उनमें परजीवी होता है। यदि आप लोग रुधिर के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में सभी वीडियोस रुधिर पर अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, मैंने अच्छे से समझाया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टोमा को सामान्यतः कहते हैं। देखिए पूछा गया प्रश्न, सिस्टोमा को सामान्य रूप से क्या कहा जाता है? तो आंसर इसका होगा सी, रुधिर फ्लूक कहा जाता है या ब्लड फ्लूक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी लार्वल अवस्था सिस्टोमा के जीवन चक्र में नहीं होती है? ऐसी कौन सी लार्वा अवस्था है जो सिस्टोमा के जीवन चक्र में नहीं पाई जाती है? आंसर होगा इसका पहला, रेडिया अवस्था सिस्टोमा के जीवन चक्र में नहीं पाई जाती है। आपको बता दें कि प्लेटी हेलमिन्थीस संघ के जंतुओं में प्रायः एक से अधिक लार्वा अवस्थाएं पाई जाती हैं और उन सभी लार्वा अवस्थाओं के बारे में मैंने अभी आप लोगों को बताया था कौन कौन से थी। स्पोरोसिस्ट थी, रेडिया थी, सर्केरिया थी, मेटासर्केरिया थी और उसके पहले क्या थी, मिरिसीडियम थी। तो सब लार्वा की अवस्थाएं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र पूर्ण रूप से नहीं पाया जाता है। इनमें से किसमें पूर्ण रूप से पाचन तंत्र नहीं पाया जाता है? आंसर सही होगा सी,
सिस्टोड्स में पाचन तंत्र पूर्ण रूप से नहीं पाया जाता है, यानी कह लीजिए इसमें अनुपस्थित होता है। और इस वर्ग के सभी जंतु अंतः परजीवी होते हैं, यानी फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस के जितने भी जंतु होते हैं ये सभी अंतः परजीवी होते हैं, शरीर के अंदर रहते हैं। इन्हें सामान्यतः टेपवर्म या फीता कृमि के नाम से भी जाना जाता है। और ये जंतु अपनी देह भित्ति के द्वारा पोषण से पचा हुआ तरल भोजन अवशोषित करते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ग के जंतुओं में आहार नाल अनुपस्थित होती है? ऐसा कौन सा वर्ग है जंतुओं का जिसमें आहार नाल नहीं पाई जाती है? तो आंसर होगा इसका बी, सिस्टोडा। सिस्टोडा में आहार नाल नहीं पाई जाती है या एलिमेंट्री कैनाल नहीं होती है। बता दें कि संघ प्लेटीहेलमिन्थीस वर्ग सिस्टोडा के सभी जंतु कशेरुकी के अंतः परजीवी होते हैं, यानी जंतु कशेरुकी या वर्टिब्रेट्स होते हैं और ये अंतः परजीवी होते हैं। मैंने अभी बताया था, इनमें आहार नाल अनुपस्थित होती है या नहीं होती है। सामान्यतः इन्हें टेप वर्म के नाम से भी जाना जाता है, यानी इन्हें सामान्य रूप से क्या कहते हैं, टेप वर्म भी कहते हैं। जैसे टेप वर्म में कौन सा, टीनिया मान लीजिए, टीनिया टेप वर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र नहीं पाया जाता है। किसमें पाचन तंत्र नहीं पाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आंसर सही होगा बी, टीनिया में पाचन तंत्र नहीं पाया जाता है। ये एक प्रकार का टेपवर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक प्लेटीहेलमिन्थीस का लक्षण है? कौन सा प्लेटीहेलमिन्थीस का लक्षण है बताना है। आंसर होगा इसका बी, ट्रिप्लोब्लास्टिक प्लेटीहेलमिन्थीस का एक प्रमुख लक्षण होता है। आपको बता दें कि ट्रिप्लोब्लास्टिक को हिंदी में त्रिस्तरीय कहा जाता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक को क्या कहते हैं? त्रिस्तरीय कहते हैं, क्योंकि इनमें तीन जर्मिनल स्तर कौन कौन से, एक्टोडर्म, मीसोडर्म तथा एंडोडर्म पाए जाते हैं। इसीलिए इसको ट्रिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं, क्योंकि तीन जर्मिनल स्तर पाए जाते हैं या त्रिस्तरीय होता है ये। और इनमें मेटामेरिक खंडन और अरीय सम्मिति नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया अपना भोजन ग्रहण करता है केवल किसके द्वारा टीनिया अपना भोजन ग्रहण करता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, देह भित्ति के द्वारा टीनिया अपना भोजन ग्रहण करता है, या कहें कि देह भित्ति के द्वारा तरल भोजन अवशोषित करता है, ऐसे भी आप कह सकते हैं। बता दें कि टीनिया एक परजीवी जंतु है जो कि मनुष्य की आंत में पाया जाता है और इसमें आहार नाल या एलिमेंट्री कैनाल जो होती है वो पूर्ण रूप से अनुपस्थित होती है, एब्सेंस होती है, नहीं होती है, अतः मुख नहीं पाया जाता है। जब आहार नाल नहीं तो मुख का कोई कार्य ही नहीं है। यह अपना भोजन पोषद या होस्ट की आंत की देह भित्ति के द्वारा अवशोषित कर लेता है या एब्जॉर्ब कर लेता है और चूसक इसे पोषद की आंत से चिपकाने में सहायता करता है। जो चूसक मुख होता है, सकर होता है, उसी से चिपकाता है आंतों में अपने आप को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेविड खंडों का टीनिया के शरीर से झड़कर गिरना कहलाता है। ग्रेविड खंडों का टीनिया के शरीर से झड़कर गिरना क्या कहलाता है? आंसर होगा पहला, एपोलाइसिस कहलाता है। एपोलाइसिस। आपको बता दें कि टीनिया का शरीर तीन भागों में बटा होता है। पहला हेड या शीर्ष कहा जाता है, दूसरा ग्रीवा या नेक कहा जाता है और तीसरा स्ट्रोबिला होता है। स्ट्रोबिला में 800 से 1000 तक खंड पाए जाते हैं। जो स्ट्रोबिला होता है उसमें लगभग में 800 से लेकर के 1000 तक खंड होते हैं और इन खंडों को प्रोग्लॉटिड्स कहा जाता है। क्या कहते हैं? प्रोग्लॉटिड्स। और अंतिम छोर के लगभग 150 से 300 प्रोग्लॉटिड्स को ग्रेविड कहा जाता है, ग्रेविड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में गुदा किसमें अनुपस्थित होती है? यानी किसमें गुदा नहीं होती है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर बताना है गुदा किसमें अनुपस्थित होती है। आंसर सही होगा डी, चपटे कृमि में गुदा अनुपस्थित होती है। चपटा कृमि यानी फ्लैट वार्म कहा जाता है और ये संघ प्लेटी हेलमिन्थीस के प्राणियों को कहा जाता है। चपटा कृमि किसको कहते हैं? संघ प्लेटी हेलमिन्थीस के जितने भी प्राणी होते हैं इनको चपटा कृमि कहा जाता है या फीता कृमि कहा जाता है। फीते जैसे होते हैं, चपटे जैसे होते हैं। इनमें आहार नाल या तो अपूर्ण होता है या अनुपस्थित होता है, यानी पूर्ण रूप से बना नहीं होता है या फिर अनुपस्थित होता होता ही नहीं है, और इनमें गुदा भी अनुपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ हिपैटिका या यकृत प्रणाभ के जीवन चक्र में मध्यस्थ पोषक है। एफ हेपेटिका के जीवन चक्र में मध्यस्थ पोषक कौन होता है? आंसर सही होगा बी, घोंघा होता है, घोंघा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विपार्श्वीय सममित दिखाने वाला प्राणी जगत का पहला संघ है। प्राणी जगत का पहला ऐसा कौन सा संघ है जो द्विपार्श्वीय सममित दिखाता है? आंसर होगा डी, प्लेटीहेलमिन्थीस। आपको बता दें बाकी विकल्पों में से सभी संघों के अधिकांश जंतुओं में मूल रूप से द्विपार्श्वीय सममित पाई जाती है, लेकिन जो प्लेटीहेलमिन्थीस है, प्लेटीहेलमिन्थीस संघ प्राणी जगत का पहला ऐसा संघ है जिसके जंतुओं में द्विपार्श्वीय सममित दिखाई देती है और इनमें निम्न स्तर के जंतुओं में यह बिल्कुल दिखाई नहीं देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमोचन क्रिया होती है। प्रमोचन क्रिया, आंसर होगा सी, अंडपूर्ण देह खंड का मुख्य शरीर से अलग होना प्रमोचन क्रिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चपटे कृमियों में अंगों के बीच उपस्थित मीसोडर्मी ऊतक कहलाते हैं। जो चपटे कृमि हैं इनके अंगों के बीच जो मीसोडर्म ऊतक होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? आंसर होगा पहला, पैरेन्काइमा कहा जाता है। बता दें कि चपटे कृमियों में देह गुहा में एक तरल मीसोडर्म ऊतक भरा होता है, तरल, जिसे पैरेन्काइमा या
मेसेनकाइमा कहा जाता है और यह एक द्रव स्थैतिक कंकाल के रूप में कार्य करता है और अंगों को अपने स्थान पर स्थिर भी रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैडर कृमि पाया जाता है। ब्लैडर कृमि किसमें पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा बी, सुअर या गाय की मांसपेशियों में ब्लैडर कृमि पाया जाता है। आपको बता दें कि जो अधपके अधकचे मांस खाते हैं ऐसे मनुष्यों को ये संक्रमित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैडर वर्म डिंभक है। ब्लैडर वर्म डिंभक है किसका? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका आंसर सही होगा सी, टीनिया का ब्लैडर वर्म डिंभक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैडर वर्म लार्वा है किसका? तो टेप वर्म का, टेप वर्म का ब्लैडर वर्म लार्वा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आस्मोट्रॉफी पाई जाती है। आस्मोट्रॉफी किसमें पाई जाती है? आंसर सही होगा डी, टीनिया में आस्मोट्रॉफी पाई जाती है। आपको बता दें कि टीनिया एक परजीवी होता है जो आंतों में रहता है और इसके चारों ओर द्रवीय माध्यम होता है। इसके द्वारा द्रवीय माध्यम तथा अपने शरीर के अंदर के तरल के बीच संतुलन बनाने को आस्मोट्रॉफी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोजेनेसिस एक प्रकार का पीढ़ी एकांतरण है जो पाया जाता है। एलोजेनेसिस पीढ़ी एकांतरण है, ये किसमें पाया जाता है? आंसर होगा बी, यकृत फ्लूक में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन त्रिस्तरीय जंतु है? त्रिस्तरीय जंतु का नाम बताना है। आंसर होगा ये सभी, यानी हिरुडिनेरिया, एस्केरिस और टीनिया सोलियम, ये सभी त्रिस्तरीय जंतु होते हैं। ऐसे जंतु जिनमें भ्रूणीय अवस्था या एम्ब्रियोनिक स्टेज में तीन जननिक स्तर बनते हैं या तीन जर्मिनल लेयर्स पाई जाती हैं, उन्हें त्रिस्तरीय जंतु कहा जाता है। त्रिस्तरीय जंतु किसे कहेंगे? जिसमें तीन जननिक स्तर बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइक्लॉप्स किसका द्वितीयक पोषक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन पीजीटी 2004 में आया, इसके बाद टीजीटी में 2013 में पूछा गया। मैंने आपको बताया कई बार कि टीजीटी और पीजीटी में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन जो घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं। तो साइक्लॉप्स किसका द्वितीयक पोषक है? सी सही होगा इसका ऑप्शन, नाहरुआ का या गिनी वर्म इसी को कहा जाता है, इसका द्वितीयक पोषक होता है। आपको बता दें कि साइक्लॉप्स एक जलीय आर्थ्रोपोडा है जो क्रिस्टेसिया वर्ग का है और नाहरुआ इसके हेलमिन्थीस फाइलम का जंतु है। यह एक परजीवी है जिसका प्राथमिक पोषक मनुष्य होता है। प्राइमरी होस्ट क्या होता है? मनुष्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से भिन्न होता है क्योंकि इसमें होती है। तो इसका आंसर होगा सी, पिनुअल स्पिक्यूल्स, इनमें पिनुअल स्पिक्यूल्स पाई जाती है, इसलिए नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से भिन्न होती है। जैसा कि आप लोग चित्र में देख भी रहे हैं, नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से कई तरह से भिन्न होती है और नर की मोटाई कम होती है और इसकी पूंछ मुड़ी हुई होती है, जबकि जो मादा की होती है पूंछ बिल्कुल सीधी होती है। और नर में जो क्लोएका है, क्लोएका से दो सुई जैसी संरचनाएं निकली हुई हैं जिन्हें पिनियल स्पिक्यूल्स कहा जाता है। यानी इन्हीं सुई जैसी संरचनाओं को पिनियल स्पिक्यूल्स कहते हैं, या एक इसका दूसरा भी नाम होता है कॉपुलेटरी सीटी। कॉपुलेटरी सीटी भी इन्हीं को कहा जाता है और इन्हीं से मैथुन होता है, यानी ये मैथुन में सहायता करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीटी वर्म किस कृमि का दूसरा नाम है? सीटी वर्म किस कृमि का दूसरा नाम बताना है। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला पिन वर्म। पिन वर्म का दूसरा नाम सीटी वर्म या सीटी वर्म का दूसरा नाम है पिन वर्म। बता दें कि इसका वैज्ञानिक नाम एंट्रोवियस वर्मिक्यूलेरिस है। एंट्रोवियस वर्मिक्यूलेरिस सीटी वर्म का या पिन वर्म का क्या नाम है वैज्ञानिक? एंट्रोवियस वर्मिक्यूलेरिस। यह मनुष्य का सबसे साधारण निमेटोड परजीवी है। साधारण है, निमेटोड है और परजीवी है, जो लगभग संपूर्ण विश्व में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संघ में वास्तविक देह गुहा अनुपस्थित होती है? चार संघ दिए गए हैं, निमेटोडा, एनिलिडा, एकाइनोडर्मेटा, मोलस्का। इसमें ऐसा कौन सा संघ है जिसमें वास्तविक देह गुहा अनुपस्थित होती है या नहीं पाई जाती है? पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला निमेटोडा में। निमेटोडा में वास्तविक देह गुहा अनुपस्थित होती है। आप लोगों को बता दें कि वास्तविक देह गुहा है क्या वास्तव में? तो वास्तविक देह गुहा वह होती है जो भ्रूणीय मीसोडर्म से उत्पन्न होती है, यानी एम्ब्रियोनिक मीसोडर्म से उत्पन्न देह गुहा को वास्तविक देह गुहा कहा जाता है। और यह गुहा जितने भी विकल्प दिए गए हैं इनमें से सबको छोड़कर संघ जो निमेटोडा है, निमेटोडा संघ में नहीं होती है, बाकी सभी में पाई जाती है। और इस संघ में आभासी सीलोम गुहा पाई जाती है। कैसा? स्यूडोसिलोमिक गुहा पाई जाती है, जो कि भ्रूण ब्लास्टोसील गुहा से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुचरेरिया के द्वारा फाइलेरियासिस जिस कारण से होता है वह है क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन से होगा पहला लसिका ग्रंथियों में अवरोध के कारण। बता दें कि फाइलेरिया परजीवी वुचरेरिया लसिका ग्रंथियों में तथा वाहिनियों में अवरोध उत्पन्न कर देते हैं और ये विशेषकर नीचे के पैरों में जनन अंगों की लसिका वाहिनियों में होते हैं, जिस कारण से सूजन उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी पांव नामक रोग का वाहक है।
हाथी पांव नामक रोग का वाहक बताना है क्या है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्यूलेक्स मच्छर, मादा एनाफ्लीज मच्छर, संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो हाथी पांव नामक रोग का वाहक होगा सी, संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर। अगर संक्रमित है तब तो होगा, क्यूलेक्स मच्छर के से केवल नहीं होगा, संक्रमित मच्छर से होगा। किससे? क्यूलेक्स से। बता दें कि हाथी पांव या फाइलेरिया रोग वुचरेरिया ब्रैंकफ्टी द्वारा होता है, वुचरेरिया ब्रैंकाफ्टी के द्वारा उत्पन्न होता है और इसका वाहक या वेक्टर एक संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर होता है। अगर वो संक्रमित है, अगर उसके अंदर संक्रमण है तभी होगा। और जब एक संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर मनुष्य को काटता है तो इसके परजीवी मनुष्य के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। अगर आप लोग हाथी पांव रोग पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी पांव अथवा फाइलेरिया का रोग स्थानांतरित होता है। हाथी पांव अथवा इसी को फाइलेरिया का रोग कहा जाता है। तो ये रोग स्थानांतरित होता है किसके द्वारा? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन सही होगा बी, मच्छर के द्वारा स्थानांतरित होता है। टीजीटी 2010 में पूछा गया था। और किस मच्छर के द्वारा? तो मैंने बताया था क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा या संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुचरेरिया उत्पन्न करता है। बुचरेरिया क्या उत्पन्न करता है? सभी लोग अब तक जान चुके होंगे, कई बार प्रश्न पूछा गया घुमा घुमा करके। तो इसका आंसर होगा डी, हाथी पांव या फाइलेरिया रोग वुचरेरिया उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल कृमि के कारण कौन सा रोग होता है? गोल कृमि या निमेटोडा के कारण कौन सा रोग हो जाता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, फाइलेरियसिस नामक रोग गोल कृमि के कारण उत्पन्न होता है। और फाइलेरियसिस नामक जो रोग है ये वुचरेरिया द्वारा उत्पन्न होता है। यह इसके हेलमिन्थीस या निमेटोडा संघ का जंतु है और इस रोग के परजीवी का वाहक मादा क्यूलेक्स मच्छर होता है। वाहक कौन है? मादा क्यूलेक्स मच्छर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुचरेरिया ब्रैंकाफ्टी का लार्वा है। वुचरेरिया ब्रैंकाफ्टी का लार्वा है कौन सा बताना है? पहला माइक्रोफाइलेरिया लार्वा, माइक्रोफाइलेरिया लार्वा। बता दें आपको कि यह अल्प विकसित शिशु प्रावस्था में होता है, अल्प विकसित शिशु प्रावस्था में होता है। वुचरेरिया एक परजीवी है, मैंने आपको बताया ही है, जो फाइलेरिया या हाथी पांव नामक रोग उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरायुजी प्रायः मिलता है। जरायुजी किसमें मिलता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, वुचरेरिया में जरायुजी मिलता है। बता दें कि फाइलेरिया वर्म या वुचरेरिया एक जरायुजी गोल कृमि है, राउंड वर्म है, क्योंकि यह अल्प विकसित शिशु को जन्म देता है। ऐसे जंतु जो शिशु को जन्म देते हैं जरायुजी कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिसेंशियल अधिचर्म पाया जाता है। सिसेंशियल अधिचर्म किसमें पाया जाता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, एस्केरिस में सिसेंशियल अधिचर्म पाया जाता है। आपको बताते चलें कि एस्केरिस की अधिचर्म जो होती है, जो एपिडर्मिस होती है, इसमें अलग-अलग कोशिकाएं नहीं होती हैं, बल्कि इसमें साइटोप्लाज्म की एक सतत या कॉन्टिन्यूअस स्तर पाया जाता है, जिसमें केंद्रक बिखरे हुए होते हैं और उसे ही सिसेंशियल या सिनोसिटिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। लैंगिक द्विरूपता किसमें पाई जाती है? हाइड्रा में, केचुआ में, स्केरिस में, आंत्रकृमि में। किसमें लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, एस्केरिस में लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। आपको बता दें कि जब नर तथा मादा यानी मेल और फीमेल को बाह्य लैंगिक लक्षणों के आधार पर अलग-अलग पहचाना जा सके, उसे ही लैंगिक द्विरूपता कहा जाता है। तो लैंगिक द्विरूपता किसे कहते हैं, यानी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म किसे कहा जाता है? जब नर को आप अलग पहचान सकें, मादा को अलग पहचान सकें, बाह्य लक्षणों को देखकर आप पहचान लें, उसे ही लैंगिक द्विरूपता कहा जाता है या सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कहा जाता है। तो एस्केरिस को नर एवं मादा में बाह्य लक्षणों के आधार पर उन्हें अलग-अलग पहचाना जा सकता है, देखा जा सकता है, इसीलिए इसमें एस्केरिस ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक द्विरूपता स्पष्ट दिखाई देती है किसमें? आंसर सही होगा सी, एस्केरिस में। वो क्वेश्चन टीजीटी 2009 में आया था, फिर देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया थोड़ा सा टीजीटी 2011 में। कई बार क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केरिस का प्रथम तरुण डिंभक कहलाता है। एस्केरिस का प्रथम तरुण डिंभक कौन कहलाता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, रैब्डिटिफॉर्म लार्वा। रैब्डिटिफॉर्म लार्वा डिंभक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोफाइलेरियाई रात में निवास करते हैं किसमें? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें ऑप्शन सही होगा पहला, परिवेशी वाहिकाओं में निवास करते हैं। आपको बताते चलें कि माइक्रोफाइलेरियाई वुचरेरिया ब्रंकैफ्टी की संक्रामक लार्वा अवस्था है जो फाइलेरिया रोग उत्पन्न करता है और मनुष्य के रुधिर में ये परजीवी और रात दिन में अलग-अलग तरह के निवास करते हैं। रात और दिन में अलग-अलग तरह से निवास करते हैं या रहते हैं। रात में ये ऊपरी तथा बाहरी रुधिर वाहिकाओं में रहते हैं, जबकि दिन में ये भीतरी रुधिर वाहिकाओं में निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक का कोई मध्यस्थ पोषक नहीं होता? ऐसा कौन सा है जिसका कोई भी मध्यस्थ पोषक नहीं होता है, बीच का पोषक नहीं होता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, एस्केरिस का। बता दें कि जितने भी विकल्प हैं इन विकल्पों में एस्केरिस ऐसा परजीवी है जो अपना जीवन चक्र एक पोषद में पूरा कर लेता है, एक ही होस्ट में पूरा कर लेता है। इसका कोई भी द्वितीयक या मध्यस्थ पोषक नहीं होता है। सामान्यतः एस्केरिस का पोषद मनुष्य ही होता है, जबकि जो अन्य ऑप्शन दिए गए हैं अन्य ऑप्शनों में सभी के द्वितीयक पोषक भी होते हैं, यानी अपना जीवन चक्र एक से लेकर के दो पोषकों में पूरा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस परजीवी के लिए द्वितीयक पोषक की आवश्यकता नहीं होती? ऐसा कौन सा परजीवी है जिसके लिए द्वितीयक पोषक की आवश्यकता नहीं होती है? तो देखिए प्रश्न घुमाकर पूछा गया है, वो टीजीटी 2004 में पूछा गया था, ये टीजीटी 2002 में उसके पहले आया था। तो घुमा घुमाकर प्रश्न पूछे जाते हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे। इसका आंसर क्या होगा? सी, एस्केरिस। एस्केरिस जो होता है इसका पोषक केवल मनुष्य होता है, एक ही पोषक होता है, एक ही पोषक में अपना जीवन चक्र, एक ही होस्ट में जीवन चक्र पूरा कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस परजीवी का मध्यवर्ती पोषी नहीं होता? मध्यवर्ती पोषी नहीं होता है, तो इसका आंसर होगा बी, एस्केरिस का मध्यवर्ती पोषी नहीं होता है। चाहे मध्यवर्ती कहिए, चाहे मध्यस्थ कहिए, चाहे द्वितीयक कहिए, बात एक ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस परजीवी में इंटरमीडिएट होस्ट नहीं पाया जाता? ऐसा कौन सा परजीवी है जिसमें इंटरमीडिएट होस्ट नहीं पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा बी, एस्केरिस में इंटरमीडिएट होस्ट नहीं पाया जाता है। मैंने आपको कई बार बताया, देखिए कितनी बार क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं, सेम वही क्वेश्चन को अलग तरीके से पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केरिस में उत्सर्जन अंग इस आकार का होता है। एस्केरिस में उत्सर्जन अंग या एक्सक्रीटोरी सिस्टम किस आकार का होता है? तो आंसर होगा सी, एच आकार का होता है। और यह अकेली कोशिका से विकसित होता है जिसे रीनेट कोशिका कहा जाता है। जो अकेली कोशिका होती है जिससे विकसित होता है उसे क्या कहते हैं? रीनेट कोशिका कहते हैं। और इस कोशिका से नलिकाओं का निर्माण होता है। ये संपूर्ण कैनाल आपस में मिलकर एच के आकार की दिखाई देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबीय शुक्राणु पाए जाते हैं। अमीबीय शुक्राणु किसमें पाए जाते हैं? टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, एस्केरिस में अमीबीय शुक्राणु पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूट नॉट रोग उत्पन्न होता है। रूट नॉट रोग उत्पन्न होता है किससे? ऑप्शन सही होगा बी,
निमेटोड से रूट नॉट रोग उत्पन्न होता है। आपको बता दें कि रूट नॉट है क्या वास्तव में। मेलोयडोजाइन नामक निमेटोड की कुछ प्रजातियां विभिन्न वृक्षों, झाड़ियों, साग की जड़ों को रोगग्रस्त कर देती हैं, उसे ही रूट नॉट रोग कहा जाता है। मेलोयडोजाइन की यानी इस जो निमेटोड है इसकी कुछ प्रजातियां जो होती हैं वो वृक्ष को, झाड़ी को, साग की जड़ों को रोगग्रस्त कर देती हैं, उसे ही रूट नॉट रोग कहा जाता है।